चैनल सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और ताज़ा अपडेट पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल आइकन पर हाई दोस्तों कल मैंने आपको दिखाया था कि मम्मी जी ने पारॉल का प्लाजो सिला है और आज उसी का सूट भी सिल दी है देखिए तैयारी चल रही है सूट की दबा के और इदर पारॉल क्या कर रही है किसी की प्लाजो की और ये पारॉल अपने प्लाजो की तो रुपाई नते दाब्र करी इह दर और वारी दादी जी देखी अराम से लोटी है इन्हें कोई करने हैं कोई काम दाम की मज़े ले रही हैं पूरे देखो कितनी खुश्य हो रही है हमारी दादी जी किनी दिर में सल जाएगा मम्मी आज में हो जाएगा तो आज पूरा कंपलीट हो जाएगा इसके फिर तुर्पाई होगी बनने के बाद तो ठीक है दोस्तों देखिए हमने माजा की बोतल में मनी प्लांट लगाया हुआ है मतला हमारी माजा की बोतल में मनी आएगी वाँ और दोस्तों बारिश में तुलसी माता कितने अच्छी हो चुकी हैं और इदर देखिए सब्जी वाला अलू मटर बीच रहा है और हमारे बलोग के बीच मा रहा है आज देखिए सास बहु की जोड़ी बैठी है तो आपको पता ही चल गया होगा सास बहु को चैलेंज करने वाली हैं और इस चैलेंज का नाम है दोस्तों टेश चैलेंज आज मम्मी और पारुल के बीच होगा और देखते हैं ज़्यादा सही अंसर कौन देगा इसमें मैंने 10 आइटम लिया हैं जिसमें 5 मम्मी को टेश करवाँगो और 5 पारुल को जो ज़्यादा सही जवाब देगा वो जीत जाएगा और जो हार जाएगा तो हार जाएगा पनीशमेंट एक सास बहु में चलती नहीं है क्योंकि वो सास ते एक पल के लिए बहु को पनीशमेंट दे भी दे बहु नहीं दे सकती तो सिरफ हार ना जीत नहीं है तो यह सिरफ एंडेटेन्मेंट के लिए है दोस्तों तो मम्मी पहले इस challenge को कौन complete करेगा आप बड़ी हो इसलिए करोगी जलो ठीक है आप बड़ी हो तो तो पहले आपके पत्टी बांदी जाएगी ने आपको ने बांद नहीं है विगद दिख जाएगा आपको चलो कि दिखाएं और फिर देखेंगे मम्मी घैस कर पाएंगी है नहीं कि देखिए सास वाओ कि देखने रहा ना बिल्कुल भी अच्छा चलो फिर स्टार्ट करते हैं दोस्तों तो दोस्तों पहली आईटम है यह आप समझे गए होंगे कोई खतरनाक चीज नहीं है क्योंकि मम्मी आगा खतरनाक चीज खिलादी तो मम्मी बहुत दोलाई करेंगी तो इसलिए ऐसी चीजे खिलाऊंगा जो मम्मी खाओ आराम से खाओ लो अपने हाथ से खालो नहीं हाथ देखोंगी खाओ खाओ बताओ मम्मी तो ऐसी तोड़के देख रही हैं खाओ के देखोंगी तो दोस्तों पहला एंसर मम्मी का बिल्कुल राइट है तो एक आपको पता ही चल गया होगा देखके क्या चीज़ है यह तो यह मैं खिलाता हूं मम्मी जी को मम्मी मुझ खोलो और खालो इसे और बताओ क्या है खाने की चीज़ है कोई दिक्कत नहीं मटर सफल मटर बिल्कुल सही जवाब है दोस्तों मम्मी का और मम्मी के हो चुके हैं दो पॉइंट अब तक ममी ने कोई अंसर गलत नहीं दिया है अच्छी जा रही है ममी जी तो दोस्तों यह है तीसरी आइटम यह आपको देखके पता नहीं लग रहागा पर ममी को टेस्ट करती ही पता चल जाएगा देखेंगे सही जवाब दे पाएंगी है नहीं ममी लीजिए खाईए क्या बताओ ममी लोग ले लो उंगली पर थोड़ा सा लग गया भी जल्दे ले लो गिर जाएगा क्या मक्खन सही जवाब तो ममी के तीन असर सही है बिल्गुल दोस्तों ममी ने बिल्गुल सही गैस किया है अब चोसी आइटम क्या दोस्तों आप पता लगा पाए थे मक्खन था है क्या सही है तीन आंसर सही तीन पॉइंट और दोस्तों यह है हमारी चोसी आइटम यह ममी को मैं खिलाने जा रहा हूं देखते हैं ममी गैस कर पाएगी नहीं ममी आ करो हाँ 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 जभी का रहा हूं अच्छे चलो कौन सी मेरा चाहे है हाँ हरी तीन थोड़ी जीजी पम्मी असलिए बहना है तो जो तांसर पर बिल्गुल सहीं अब तक एक भी गलत नहीं है अब यह भगवान एक तो गलत हो जाए मम्मी जी का मम्मी तो जीती गई तो दोस्तों यह है लास्ट आइटम यह ऐसी चीज़ा है जिसे मम्मी का मूँ ठीक हो जाएगा जला हुआ लेजे मम्मी जी पनीर बिल्कुल साई जवाब दोस्तों मम्मी के 5 के 5 ज़ी पनीर अगर पालल थे गलत गा तो तब यहारी जाएगी पालूल अब देखते हैं पालल सारे साही जवाब दे पाएगी या नहीं तो पालल रेटिएओ चलो! अब मम्मी आप इसको बांद पट्रि套शक अब दोस्तों मम्मी करवाएगी टेस्ट पारुल को दिखाई मम्मी पहले दोस्तों को दिखा दीजी क्या चीज आए देखो दोस्तों आपने देखी लिया है अब मम्मी जी खिलाएगी पारुल को और देखते हैं सही बता पाईगे नहीं क्या है पारुल ये दोस्तों पारुल का बिल्कुल सही अंसर है यार इज़ इज़ी करवाता हूँ थोड़ा मुश्किल होना जी उट पटा बट नहीं चलो मम्मी अब दूसरी आइटम खिलाओ दूसरी आइटम क्या है मम्मी जी ये मम्मी जी देखो क्या ले रही है ये देखो सास ने बहु को क्या खिलाया क्या है पारुल ये कौन सी साही जवाब है पारुल का दोस्तों तो दो पॉइंट हो चुके हैं और अब तीसरी आइटम खिलाने जा रही है मम्मी पारुल को ये देखी ये आप समझी गई होंगे कुछ दिन पहले बनी है हमारे गर म में तक बहुत चीजे बनी हमारे घर में मम्मी दोस्तों ये भी सही है बिल्कुल ये मटा रहा है तो तीन पॉइंट सही है पारुल के और सिर्फ दो रहा चगी आइटम तो ये तो ममी खुदी खा रही है और ये चोति आइटम दोस्तों ये बताना आपको समझाई कि नहीं नहीं तो मैं बताई दूँगा आपको ये थोड़ा मुव बनाएगी पारूल कुछ हजीव से चीज आए इमली बिल्कुल सही जवाब दोस्तों चार आंसर सही हो चुके हैं अब ये लास्ट बचा है और ये लास्ट है देखो क्या ये भी शायद आपको ये पक का गलत होगा ये लास्ट आइटम दोस्तों बताओ पैरूल क्या है काला नमक तो दोस्तों ये तो टेस्ट करने में पकी हैं किसी ने गलत नहीं बताया और सारे ने सही जवाब दिया तो दोस्तों आई का चले आपको कैसा लगा अच्छा लगो तो लाइक कमेट और शेयर कर दीजेगा तो कल फिर मिलते हैं नई चैनल या नई व्लोग के साथ तब तक के लिए टाटा बाई बाई सायोनारा